हम बनाएंगे बहुती सडल तरीके से खोब्रे की बर्फी सिफ तीन इंग्रीडेंट से हमारे बढ़ी ही खोब्रे की बर्फी सिफ दस्मेंट में सुखा नारेल जिसे हम खोब्रा बोलते हैं मराठी में चीनी और पानी इतनी बर्फी कॉंटिटी बनाने के लिए इतना छोटा बावल नारे लेना है इतना ही पानी लेना है और इतना ही शक कर लेना है इतने ही तीनों को मिला के अच्छे से राय होरने तक इसे अच्छे से पकाना है इसमें हमने थोड़ा सा फूड कलर भी मिलाया है इससे यह कलर आ गया इसमें बीच-बीच में इसे दीमी आज पर चलाते रहे हैं हुआ हुआ है हुआ है कि आपड़ा है यह नानी बनाते थी यह यह मेरी नानी से मेरी मंगे मुझे इउलने शिखाया अच्छा-था-टो यह मतलग ओकेजनेली बनता या कभी बहना सकती है नहीं जैसे कभी मिठा खानेका मन हुआ पैसे तो हमारे हां पर गूरी पाड़वा पर बनाते हैं, क्योंकि हमारा न्यू येर होता है, मारस्ट में गुडी पावडा जो न्यू येर स्टार्ट होता है, उसको गुडी पावडा कहते हैं, लेकिन आज ऐसे ही मन किया, तो हम लोग ने बना ली, अच्छा, तु इसे पूरा चिक चिपा और गाडा होने तक पकाते रहना, और ये अच्छी बात है कि इसमें सिफ तीनी इंग्रेडेंस गिरे हुए है, एक नारिय, एक पानी और चिनी, इसमें घी का यूज नहीं किया है, ये बहुत अच्छी बात है, उनके लिए बहुत अच्छा है, जो डाइट पे, जो घी घाना पसंदी कर देंगे, तो और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे, इसे पुरा अच्छी से ड्राइ होने देना है, इसका पानी पूरा अच्छे से निकल जाना चाहिए, अब इसे हम प्लेट में निकाल के अच्छी से टैप करेंगे, फिर इसका शेप स्कुएर में एजिली कट होगा, सही कि हमें यह थंडा होने के लिए छोड़ देते और फिर धंडा होने के बाद यह से बरल पी का शेव देंगे यह देखे कितने अच्छी से जम चुका है इसे हम लोगों और राखा था था ता न्यवां कि अच्छी कितने बहुत ही बढ़िया है आप भी घर में जुरू ट्राइ कीजिएगा बीना घी और बीना तेल का बहुत हेल्डी है यह मिठाई जुरूर एक बार ट्राइ कीजिएगा और खा के हमें बताईएगा कि आपको कैसे लगें बाई